Hello guys, welcome to daily current capsule. This is Divyansh और आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे अगस्त महीने के current affairs का दूसरा पार्ट। एक पार्ट ऑलरेडी आ चुका है, अगर आपने नहीं देखा है तो जाकर देखिए, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं इसमें। और ये दूसरा पार्ट हम स्टार्ट करते हैं without any further delay. Which country's cricketer Alex Hales has announced retirement from international cricket? अभी 2023 में बहुत सारे प्लेयर्स ने अपना रिटायरमेंट अनाउंस किया है। तो यहाँ पर england का पूछा है, england के एलेक्स हेल्स हैं, उन्होंने रिटायरमेंट अपना अनाउंस किया है। ऐसे ही england के stuart broad हैं, मोइन अली हैं, इन प्लेयर्स ने भी अपना रिटायरमेंट अनाउंस किया है। stuart broad, युवराज सिंह ने इनकी बॉलों पर छः छक्के मारे थे, उससे बहुत याद किए जाते हैं ये। तो ये तीन प्लेयर्स ऐसे हैं england के जिन्होंने अपना रिटायरमेंट अनाउंस किया है। इनके अलावा india के भी कुछ प्लेयर्स हैं जैसे अंबाती रायडू, मुरली विजय, ये भी 2023 में रिटायर हो चुके हैं। और एरन फिंच ऑस्ट्रेलिया के जो कैप्टन थे वो भी रिटायर हो गए हैं। हाशिम आमला साउथ अफ्रीका के प्लेयर थे, ये बैट्समैन थे। तो ये सब प्लेयर्स रिटायर हुए हैं 2023 में। इनके बारे में क्वेश्चंस आ सकते हैं तो आपको पता होना चाहिए सबके बारे में। Which state or union territory has the maximum number of deaths due to rabies in the country in 2022? 2022 में रेबीज़ से होने वाली सबसे ज़्यादा मौतें दिल्ली में रिकॉर्ड की गई हैं। दिल्ली में टोटल 48 लोगों की डेथ हुई थी रेबीज़ की वजह से और दूसरे नंबर पर वेस्ट बंगाल आता है। अगर आपसे पूछा जाए कि ऐसी कौन सी स्टेट है india में जो रेबीज़ फ्री है, तो उसका आंसर होगा गोवा। गोवा में जितने भी आपको ये बंदर और कुत्ते जिनसे रेबीज़ होता है वो सारे जानवर वैक्सीनेटेड हैं और वैसे आपको सड़कों पे भी घूमते वैसे नहीं मिलेंगे वहाँ पे, स्ट्रे डॉग्स होते हैं जो। और रेबीज़ के लिए गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में भी फ्री वैक्सीन्स मिलती हैं। अब पहले की तरह चौदह इंजेक्शन लगवाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ तीन इंजेक्शन लगते हैं और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट आप किसी भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जाके लगवा सकते हैं। Who has become India's number one chess player? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, क्योंकि india के जो ग्रैंड मास्टर हैं, चेस के चैंपियन हैं विश्वनाथन आनंद, उन्हें डी गुकेश ने सरपास कर दिया है और अब वो india के नंबर वन चेस प्लेयर बन गए हैं। 2023 में एशियन चेस फेडरेशन ने उन्हें प्लेयर ऑफ द ईयर का भी अवार्ड दिया है। इसीलिए मैं आपसे कह रहा हूँ ये क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम्स में, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसे याद रखिएगा। How many deaths from manual scavenging were recorded in India in last five years? सरकार की अपनी एक सोशल जस्टिस मिनिस्ट्री है, उन्होंने एक रिपोर्ट रिलीज़ करी है जिसमें उन्होंने बताया कि पिछले पाँच साल में मैनुअल स्कैवेंजिंग से ज़ीरो डेथ्स हुई हैं। ज़ीरो। ये पॉसिबल लगता नहीं है सुनने में, लेकिन सरकार के आंकड़ों के अनुसार ज़ीरो डेथ्स हुई हैं और मैनुअल स्कैवेंजिंग india में प्रैक्टिस नहीं की जाती। पहले यूपी, बिहार, तमिलनाडु, दिल्ली, ये कुछ स्टेट्स थी जहाँ पर बहुत ज़्यादा केसेस रिकॉर्ड किए जाते थे डेथ्स के मैनुअल स्कैवेंजिंग की वजह से, लेकिन अब जो सरकार ने अपने आंकड़े रिलीज़ किए हैं उसमें ज़ीरो है। मगर आप और अखबार में देखोगे और दूसरी रिपोर्ट्स पढ़ोगे तो उसमें आपको दिखेगा कि साढ़े तीन सौ के आसपास लोगों की मौत हुई है। तो अब आपको भी ज़ीरो ही लिखना पड़ेगा अगर कहीं पूछा जाएगा तो।
What is the new name of United Progressive Alliance UPA? देखिए, पॉलिटिक्स में हमारे यहाँ दो पार्टियाँ बहुत ज़्यादा चर्चा में रहती हैं, एक एनडीए जो नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस बोलते हैं जिसे बीजेपी वाली है जो, और दूसरी यूपीए यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस कांग्रेस वाली है जो। तो यूपीए ने अपना नाम चेंज करके अब india रख लिया है। इसकी फुल फॉर्म आपसे पूछी जा सकती है, the Indian National Developmental Inclusive Alliance, याद रखिएगा ये। इसके साथ ही आपको ये भी पता होना चाहिए कि ये सब पार्टियाँ बनी कब थीं। जैसे india की सबसे पुरानी पार्टी है कांग्रेस, इंडियन नेशनल कांग्रेस, जो 1885 में बनी थी। बॉम्बे सेशन हुआ था कांग्रेस का एक, जिसे व्योमेश चंद्र बनर्जी ने प्रिसाइड किया था। और ये बॉम्बे में होने नहीं वाला था, ये कहीं और होने वाला था, लेकिन उस जगह पे प्लेग फैल गया था, इस वजह से इसे बॉम्बे में करना पड़ा। तो आप मेरे को कमेंट में लिख के बता सकते हैं वो कौन सी जगह थी जहाँ पर पहला ये कांग्रेस का सेशन होने वाला था। ठीक है, तो अब ये कांग्रेस तो 1885 में बनी थी, बीजेपी बनी थी नाइनटीन एटीज़ में, और बीएसपी भी 1980 में बनी थी, बहुजन समाज पार्टी। इसके बाद समाजवादी पार्टी बनी थी 1992 में, और आम आदमी पार्टी ये बनी है 2012 में। तो इन सब के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। Which company has launched the world's largest private communication satellite Jupiter 3? अभी तक की दुनिया की सबसे बड़ी कम्युनिकेशन सैटेलाइट है जुपिटर 3, जिसे space x ने लॉन्च किया है। ऐसे काम space x ही करती हैं। उन्होंने अपना फैल्कन रॉकेट यूज़ किया है, फैल्कन हैवी रॉकेट है उनका, सबसे बड़ा रॉकेट है वो भी, उसे यूज़ किया है। ये मैक्सर टेक्नोलॉजीज़ नाम की कंपनी है जिन्होंने इस सैटेलाइट को डिज़ाइन किया है और इसे कैनेडी स्पेस सेंटर फ्लोरिडा से इन्होंने लॉन्च किया था। Micron will establish India's first semiconductor plant in which state? Micron एक सेमीकंडक्टर बनाने वाली काफ़ी बड़ी कंपनी है, यूएस की कंपनी है ये, और ये गुजरात में अपना पहला प्लांट लगाएँगे। इनके अकॉर्डिंग इस प्लांट से 5000 डायरेक्ट जॉब्स जनरेट होंगी गुजरात में, और ये बहुत ही अच्छी खबर है india के लिए, क्योंकि अभी फॉक्सकॉन और वेदांता की एक डील होने वाली थी जो बीच में भी कैंसिल कर दी उन्होंने। इसका ये मतलब नहीं है कि फॉक्सकॉन ने india से ही पुल आउट कर लिया है, अब वो दूसरी कंपनियों को देख रहे हैं जिनसे वो डील कर सकेंगे, तो उसमें भी थोड़ा सा और टाइम लग जाएगा, जिससे india के अंदर जो हम सेमीकंडक्टर की एक पूरा हब बनाने का सोच रहे थे उस प्लान में भी और ज़्यादा डिले हो जाता। तो इस हिसाब से देखा जाए तो india को एक अच्छी शुरुआत मिल चुकी है माइक्रॉन के साथ, और आने वाले टाइम में भी आप देखेंगे कि और बड़ी-बड़ी कंपनीज india में आकर सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग में इन्वेस्ट करेंगी। Which country hosted the BRICS summit 2023? इस साल brics समिट साउथ अफ्रीका ने होस्ट करी है, और आपने सुना ही होगा इसके बारे में कि पुतिन इसमें गए नहीं थे क्योंकि उनके अरेस्ट होने का खतरा था। शुरू में ये भी कयास लगाए जा रहे थे कि हमारे pm modi भी वहाँ नहीं जाएँगे, लेकिन लास्ट में वो गए और काफ़ी अच्छी ये मीटिंग रही। ब्रिक ये 2006 में ग्रुप बनाया गया था, उस टाइम साउथ अफ्रीका इसमें इंक्लूड नहीं था, 2010 में उसे इंक्लूड किया गया है, तब जाके पूरा brics बना था।
और अगले साल 2024 में ब्राज़ील इसे होस्ट करने वाला था, लेकिन ब्राज़ील को g20 summit भी होस्ट करनी है 2024 में, इसलिए वो इसे स्किप कर रहे हैं और रशिया इसकी होस्टिंग करेगा 2024 में। Which country plans to limit the use of smartphones by children to two hours? बच्चे अब से सिर्फ दो ही घंटे फ़ोन चला पाएंगे, ऐसी रिस्ट्रिक्शन लगाने वाला है चाइना। अभी ये प्रोसेस में चल रहा है, लगाया नहीं है उन्होंने। उन्होंने स्मार्टफोन्स बनाने वाली कंपनीज़ को गाइडलाइंस दी हैं, जिसमें उन्होंने माइनर मोड बनाने के लिए बोला है, जिससे वो एक दिन में सिर्फ दो घंटे ही फ़ोन चला पाएंगे, चालीस मिनट से ज़्यादा गेम्स नहीं खेल पाएंगे। ऐसी डिक्टेटरी मेजर्स लेने वाली कंट्री में रहना भी आसान नहीं है उन बच्चों के लिए जो बेचारे वहाँ पैदा हो गए। तो चाइना ये सब करने वाला है। तो ऐसी कुछ कंट्रीज़ हैं जो रूल्स को बनाकर थोप देती हैं अपने सिटीजन्स पर, उसके बाद आप कुछ नहीं कर सकते। चाइना और नॉर्थ कोरिया में होता है जैसे। तो बस आप भगवान का शुक्रिया अदा करिए कि आप भारत में पैदा हुए हैं। और इसी के साथ हम अपने अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। Who has been given the title of the forest man of India? Assam के जोरहट में रहने वाले जादव पायेंग, जिन्होंने 1360 एकड़ की बंजर ज़मीन को आज एक हरा भरा जंगल बना दिया है। ये 16 साल की उम्र से पौधे लगा रहे हैं, पेड़ लगा रहे हैं और आज ये पैंसठ साल के हैं। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कितने पेड़ लगाए होंगे इन्होंने। 1360 एकड़ बहुत ज़्यादा बड़ा एरिया होता है। तो इनका नाम याद रखिएगा, Jadav Payeng. Who was honoured with the Lokmanya Tilak National Award in Pune? ये अवार्ड 1983 से देना शुरू किया गया था और तिलक स्मारक मंदिर ट्रस्ट इसे देता है। इंदिरा गांधी, डॉक्टर मनमोहन सिंह, अटल बिहारी वाजपेयी और प्रणब मुखर्जी जैसी एस्टीम्ड पर्सनैलिटीज़ को ये अवार्ड पहले मिल चुका है और इस साल का forty first Lokmanya Tilak national award मिला है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को। और इसकी जो प्राइज़ मनी मिली थी एक लाख रुपए, उसे उन्होंने डोनेट कर दिया है नमामि गंगे प्रोजेक्ट को। The World Coffee Conference will be held in which city in India? ये कॉन्फ्रेंस पहली बार एशिया के अंदर होस्ट की जा रही है और एशिया में भी बेंगलुरु में। बेंगलुरु को कॉफ़ी कैपिटल ऑफ india बोलते हैं, तो वहाँ पे इसे होस्ट किया गया है। और अगर हम india में कॉफ़ी की बात करें तो Karnataka is the largest producer. सत्तर परसेंट कॉफ़ी पूरी india की कर्नाटका से ही प्रोड्यूस होती है। और पूरे वर्ल्ड में अगर हम देखें तो india सिक्स्थ लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है कॉफ़ी का। Which state will establish fisheries Atal incubation centre? आपको याद होगा 2016 में अटल इनोवेशन मिशन लॉन्च किया गया था, जिसमें बहुत सारी टिंकरिंग लैब्स भी बनाई गई थी स्कूल्स में, कॉलेजेस में। उसका मेन ऑब्जेक्टिव था रिसर्च एंड डेवलपमेंट को बढ़ावा देना, इनोवेशन को बढ़ावा देना। तो उसे ही आगे देखते हुए केरला में अटल इंक्यूबेशन सेंटर्स खोले जाएंगे और इसके लिए नीति आयोग ने 10 करोड़ रुपए भी एलोकेट किए हैं।
Who became the first Indian to win individual world title at the World Archery Championship 2023? ये इस साल जर्मनी में होस्ट किया गया था, जर्मनी की कैपिटल बर्लिन में। और यहाँ पर आदिति स्वामी पहली भारतीय बन गई हैं जिन्होंने इंडिविजुअल कैटेगरी में गोल्ड जीता है। तो इनका नाम याद रखिएगा, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम्स में आ सकता है। Which country has given a 2-year rollover of 2.4 billion dollars to Pakistan? Pakistan का एक ही सगा भाई है चाइना, जिन्होंने पहले ही उन्हें इतना सारा लोन दे रखा है कि अब वो लोन की किस्तें चुकाने के लिए भी उन्हें लोन लेना पड़ता है। तो वैसे ही एक लोन की किस्त उन्हें चुकानी थी चाइना की, और उनके पास पैसे नहीं है, तो चाइना ने उनका लोन अभी के लिए माफ़ कर दिया है दो एक साल के लिए। उनसे बोला कोई बात नहीं, बाद में दे देना। तो याद रखिएगा चाइना ने किया है। और पाकिस्तान में इलेक्शंस होने वाले हैं और वहाँ के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने रिज़ाइन कर दिया है। अभी के लिए वहाँ पर केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर बने हुए हैं जिनका नाम है अनवर उल हक। Indian Railways has signed memorandum of understanding with which IIT for 5G test bed in Hyderabad? Ministry of Railways के अंडर आता है the Indian Railways Institute of Signal Engineering and Telecommunication. इन्होंने मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है आईआईटी मद्रास के साथ 5G टेस्ट बेड के लिए हैदराबाद में। तो याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Who is the winner of Belgian Grand Prix title for the 8th time? Max Verstappen का नाम तो सुना ही होगा आपने, रेड बुल की तरफ से रेस करते हैं। इन्होंने आपका भी काम आसान कर दिया है रेस जीतकर। 2023 में जितनी भी ग्रैंड प्री की रेसेस हुई हैं सारी max verstappen जीते हैं सिवाय दो के। सिर्फ दो आपको याद करनी है, एक साउथ अरे-, सऊदी अरेबियन और एक अजरबैजान। वो दोनों सर्जियो पेरेज जीते हैं। उसके अलावा जितनी भी हैं, चाहे बहरीन हो, मायामी हो, ऑस्ट्रेलियन हो, मोनाको, स्पेनिश, कैनेडियन, कोई सी भी हो अभी तक की, वो सारी max verstappen जीते हैं। तो याद रखिएगा max verstappen इसका आंसर है। Who won the men's single Japan Open final 2023? Japan Open का टाइटल अपने नाम किया है विक्टर एक्सेल्सन ने। ये डेनमार्क के प्लेयर हैं, ओलंपिक्स गोल्ड मेडलिस्ट हैं और आज के टाइम में नंबर 1 रैंकिंग है इनकी बैडमिंटन में। इन्होंने जोनाथन क्रिस्टी को हराकर ये टाइटल अपने नाम किया है। More than 49 crore account have been open since the inception of which scheme? सरकार 2014 में स्कीम को लेके आई थी, प्रधानमंत्री जन धन योजना, जिसके अंडर ज़ीरो बैलेंस पे बैंक अकाउंट खोले गए थे और बहुत लोगों ने खुलवाए थे। इससे सरकार को फ़ायदा ये हुआ कि जब भी वो कोई स्कीम लॉन्च करते हैं जिसके अंडर उन्हें फाइनेंशियल हेल्प प्रोवाइड करनी होती है, चाहे वो किसानों की हो, सीनियर सिटीजन्स की हो, वुमेंस की हो या स्टूडेंट्स की, अगर उन्हें फाइनेंशियल हेल्प प्रोवाइड करनी है तो वो सीधा पैसा बेनिफिशियरी के अकाउंट में ट्रांसफ़र करते हैं। इससे क्या होता है, जो बीच में, अ, मिडिल मैन आ जाते थे, वो अपना कमीशन वगैरह लेते थे, वो सारी चीज़ें बंद हो गई हैं और सीधा जितना पैसा सरकार देती है वो सीधा आपके बैंक अकाउंट में आ जाता है। इसमें 49 करोड़ अकाउंट अब तक खुल चुके हैं और ये रिकॉर्ड है अभी तक का।
Who has announced Meri Mati Mera Desh campaign to honour the martyrs? इस साल india ने seventy seventh independence day celebrate किया है और उसके मौके पर प्रधानमंत्री मोदी ने मार्टियर्स के लिए, हमारे देश के शहीदों के लिए ये कैंपेन लॉन्च किया था। ये 9 अगस्त से लेके 15 अगस्त तक चला था और इसमें पूरे देश भर में ही स्कूल्स में, कॉलेजेस में कई सारे इवेंट्स ऑर्गेनाइज किए गए थे। Chief Minister of which state has launched the Amrit Vriksh Andolan app? ये असम के चीफ मिनिस्टर हैं हिमंता बिस्वा शर्मा, जिन्होंने अमृत वृक्ष आंदोलन लॉन्च किया था। इसमें इनका ऑब्जेक्टिव है क्लाइमेट चेंज को काउंटर करने के लिए। ये एक करोड़ पौधे लगाएंगे अपनी स्टेट में सितंबर में एक दिन के अंदर अंदर, जिसके लिए इन्होंने कई सारे वुमेन सेल्फ हेल्प ग्रुप से भी बात कर रखी है। वो सब आम जनता आके सब मिलके टोटल एक करोड़ पौधे लगाएंगे एक दिन के अंदर। इनका जो बिगर प्लान है वो है 2025 से पहले पहले पाँच करोड़ पौधे लगाना असम में। और इसमें खाली लगाने की बात की गई है, ऐसा नहीं है कि बाद में जाके आपको देखभाल भी करनी होगी, वो बस लगा दो आप। इस ऐप में ये होगा कि आप वहाँ पर जाइए, उसमें रजिस्टर करिए, एक पौधा लगाइए, पौधे के साथ अपनी फ़ोटो खींचिए, उसे अपलोड कीजिए ऐप पे, तो आपको सौ रुपये मिलेंगे। एक तरह से ये अवेयरनेस बढ़ाने के लिए है लोगों में climate change, deforestation, green economy और फॉरेस्ट कवर को बढ़ाने को लेकर, इन सब के लिए। Who jointly launched the Study in India portal? ये पोर्टल लॉन्च किया है हमारे एजुकेशन मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान ने और foreign affairs minister doctor S Jaishankar ने। इस पोर्टल के अंदर आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी अगर आप india के किसी इंस्टीट्यूट में कोई सा कोर्स परस्यू करना चाहते हैं, चाहे वो मेडिकल की फील्ड में हो, इंजीनियरिंग की फील्ड में हो, वो आर्ट से रिलेटेड भी हो सकता है, हर तरह की है। तो ऐसी बहुत सारी फॉरेन कंट्रीज़ हैं जहाँ के स्टूडेंट्स india में आते हैं पढ़ने के लिए, जैसे Russia, Thailand, Japan, Ethiopia, Ecuador, Kazakhstan, Republic of Korea. तो ऐसी बहुत सारी कंट्रीज़ हैं, उनके स्टूडेंट्स काफ़ी इंटरेस्ट शो करते हैं india में आके पढ़ने में। तो उनके लिए ये बहुत आसान हो जाएगा, वो सिर्फ एक पोर्टल पे जाएंगे और वहाँ पर उन्हें सारी डिटेल्स मिल जाएंगी। UNESCO has recommended which city to be added in the list of heritage threats? World Heritage Committee ने एक लिस्ट बना रखी है जिसमें वो उन लोकेशंस को डालते हैं जो किसी न किसी वजह से थ्रेट के अंडर होती हैं। अब वो वजह क्लाइमेट चेंज भी हो सकती है, कोई नेचुरल डिज़ास्टर भी हो सकता है, वॉर की वजह से भी हो सकती है, जैसे रशिया यूक्रेन की चल रही है तो वहाँ पर ओडेसा सिटी है एक यूक्रेन में, वो भी इस लिस्ट में है। तो वो ऐसी लोकेशंस को इस लिस्ट में डालते हैं। तो अभी हाल ही में उन्होंने वेनिस को इस लिस्ट में डाला है। वेनिस इटली में एक सिटी है, बहुत अच्छी टूरिस्ट डेस्टिनेशन है, लेकिन वहाँ दिक्कत यह है कि पानी का लेवल वहाँ अभी थोड़े टाइम पहले तो बिल्कुल ड्राई हो गया था, वहाँ बहुत सारी कनाल्स में सूखा हो गया था और थोड़े टाइम के बाद ही वहाँ पर अब फ्लड वाले हालात हो रहे हैं। तो अब वेनिस को उन्होंने हेरिटेजेस अंडर थ्रेट वाली लिस्ट में डाल दिया है।
Which state will provide free health treatment in government hospitals from 15 August 2023? 15 अगस्त के बाद से महाराष्ट्र की गवर्नमेंट ने ये ऑर्डर लेके आया है कि जितने भी सरकारी हॉस्पिटल्स हैं उसमें आपका चेकअप तो वैसे भी पहले फ्री होता था, लेकिन वहाँ जब आप टेस्ट वगैरह करवाते थे उसके लिए आपको पे करना पड़ता था। लेकिन अब से महाराष्ट्र के जितने भी सरकारी हॉस्पिटल्स हैं वहाँ पे आप सारे टेस्ट फ्री में करवा सकते हैं, चाहे वो सीटी स्कैन हो, एक्सरे हो, ईसीजी हो, ब्लड टेस्ट हो, वो सब भी फ्री ऑफ कॉस्ट वहाँ पर करवाए जा सकेंगे। Which state government has approved the water tourism and adventure sports policy 2023? Uttar Pradesh की गवर्नमेंट ने ये पॉलिसी अप्रूव करी है। इसमें क्या करेंगे, जितने भी डैम्स, रिजर्वॉयर्स, रिवर्स, लेक्स यूपी में हैं उनमें वाटर स्पोर्ट्स और एडवेंचर स्पोर्ट्स को प्रमोट करेंगे, जिससे यूपी में भी टूरिस्ट का फुटफॉल और बढ़ जाएगा और इससे स्टेट के टूरिस्ट सेक्टर को भी एक पुश मिलेगा। Okay guys, so this is the end of the video. 25 question हो चुके हैं इसमें, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, इन्हें ध्यान से पढ़िएगा, अच्छे से बाकी क्वेश्चंस का भी रिवीजन कीजिएगा और मन लगा के पढ़ाई करिएगा। I see in the next class.